हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my new video. आज की वीडियो में आप देख रहे हैं जी, हम आए हुए हैं घर देखने। ये घर जो है ये ऑलमोस्ट 90 टू 95 परसेंट कंप्लीट है। इसकी बिल्कुल एंड की फिनिशिंग हो रही थी और हम ये घर क्यों देखने आए थे तो इसका जवाब ये है कि असल में ये घर है हमारे नेक्स्ट डोर नेबर्स का, यानी हमारे बिल्कुल साथ घर बन रहा था नेबर्स का और ऑलमोस्ट इनका घर कंप्लीट हो गया है और इन्होंने असल में सेल करने के लिए बनाया था और घर सेल भी हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ जी इस घर का एरिया कितना है। ये घर है पाँच मरले पर मुहीत, यानी जिस सोसाइटी में मैं रहती हूँ ना उस सोसाइटी के सारे घर फाइव मरलास के हैं। तो जब हम इस घर में एंटर हुए हैं ना, आप यकीन करें हमें ऐसे लगा है कि हम किसी एक कनाल की कोठी में एंटर हुए हैं। इतना बड़ा ये घर लग रहा था। बहुत अच्छा इस घर को उन्होंने डेकोरेट किया है, नक्शा बहुत अच्छा है, हर चीज़ बहुत सोच समझ के प्लान करके बनाई गई है। और मोस्टली ये होता है कि जिन लोगों ने घर सेल करने होते हैं ना, वो बहुत एक्यूरेट घर बनाते हैं, क्योंकि अगर वो छोटी सी भी गलती कर देते हैं ना घर बनाने में, तो उस घर को ना सेल करने में उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए जिसने भी इन्वेस्टमेंट करनी होती है ना घर सेल करने के लिए, वो बहुत अच्छे घर बनाते हैं। मगर मुझे जो प्री मेड घर होते हैं ना, बने बनाए घर, वो पसंद नहीं है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी आपने देखा छत के पास सारा पानी लीक हुआ हुआ है। तो इस तरह के मसले ना बने बनाए घर में बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप ख़ुद से मेरा ख़्याल है घर बनाएं तो आप उसकी फ़र्निशिंग जितनी मर्ज़ी अच्छी कर सकते हैं, मगर आपको पता होता है ना कि आपने उसमें कितना ज़्यादा अच्छा मटेरियल लगाया हुआ है बेसिकली उसके ग्रे स्ट्रक्चर पर। यहाँ पर जी हम पी रहे थे सूप, तो मैंने सोचा उसको भी शूट कर लें। अब हम आते हैं आज की वीडियो के मेन टॉपिक की तरफ। क्या आप भी अपनी ज़िंदगी में ऐसा कोई घर बनाना चाहते हैं जो बिल्कुल एक महल की तरह लग रहा हो? तो उसके लिए आपने करना क्या है? उसके लिए बहुत से लोगों को लगता है कि हमने पैसा कमाना है। असल में ना पैसे सब कमा रहे होते हैं, ठीक है। हर इंसान कुछ ना कुछ अपनी लिविंग के लिए कर रहा होता है, गुज़र बसर के लिए, ज़िंदा रहने के लिए हर इंसान कुछ ना कुछ कर रहा होता है। आपने अगर अपनी ज़िंदगी में कोई टारगेट अचीव करना है ना, किसी घर का मालिक बनना है, कुछ भी कोई गाड़ी ख़रीदनी है, कुछ भी आप बनाना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो आपने बेसिकली क्या करना है, आपने जी सेविंग करनी है, यानी आपने पैसे जमा करने हैं। और आप में से बहुत से लोगों का ना, पाकिस्तान में हम में से बहुत से लोगों का ये माइंडसेट होता है, हमें लगता है कि यार ये तो गरीब बंदा पैसे जोड़ता है या पैसे वो जमा करता है जिसके पास पैसों की कमी हो। पर ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक मिथ है।
पैसे वो जमा करता है, वो बचाता है, सेविंग वो करता है जो पैसे कमा रहा होता है, जिसके पास अर्निंग होती है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैं जी बटर चिकन बच्चों के लिए तैयार कर रही थी। अनाया जो है मेरी बेटी बहुत ज़्यादा बीमार हुई हुई थी और उसका कुछ भी खाने को मन नहीं करता। तो आप इस वीडियो में बल्कि देखेंगे एंड में वो आएगी बटर चिकन को फिनिशिंग टच देने के, उसके हाथ पे कैनूला लगा हुआ है, आईवी लाइन लगी हुई है, उसको टाइफाइड हुआ हुआ था तो वो बहुत ज़्यादा कुछ भी खा पी नहीं पा रही थी। तो उसने ज़िद की कि आज मुझे बटर चिकन बना कर दें। तो आज की वीडियो में जी आप देखेंगे मैं बना रही हूँ बटर चिकन और बात हम कर रहे हैं पैसों को सेव करने के बारे में। तो पहला मिथ तो आपने अपना ये क्लियर कर लिया कि कौन पैसे जमा करता है, पैसे सेव कौन करता है। तो एक बात ये क्लियर हो गई कि अमीर और गरीब दोनों सेव करते हैं पैसे, अमीर भी बहुत ज़्यादा पैसे सेव करते हैं। हमें ऐसे बहुत से लोग अपने इर्द गिर्द नज़र आ आते हैं जो बहुत सी चीज़ें अफोर्ड कर सकते हैं मगर वो ख़रीदते नहीं हैं, ठीक है। जो एक बहुत हाई लाइफस्टाइल गुजार सकते हैं मगर वो अपनी मर्ज़ी से लो प्रोफाइल लाइफस्टाइल रख रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ना कुछ अचीव करना होता है, कुछ बड़ा अचीव करना होता है और वो उसके लिए सेविंग कर रहे होते हैं फॉर द टाइम बीइंग। तो आपने सबसे पहले तो सेविंग की इम्पोर्टेंस को समझना है। जब तक आप पैसे सेव करने की इम्पोर्टेंस को नहीं समझेंगे ना, आप पैसे सेव नहीं कर पाएंगे। जैसा कि मैंने अपनी टाइम मैनेजमेंट वीडियो में आपको टाइम मैनेजमेंट की टिप्स तो बता दी, पर अगर आपको टाइम की ही कदर नहीं है तो आप टाइम मैनेजमेंट क्यों सीखोगे? वैसे ही अगर आपको पैसे की कदर नहीं है, पैसे की सेविंग करने की इम्पोर्टेंस नहीं पता, तो आप पैसे सेव करोगे ही क्यों? अब आते हैं जी पैसे आपने सेव करने कैसे हैं, क्योंकि आजकल के दौर में हम सब जानते हैं कि अखराजात बहुत ज़्यादा है, ठीक है। हर बंदे का अगर ख़र्चा जो है ना वो लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी का ख़र्चा एक लाख है ना तो वो कमा पचास हज़ार रहा है या साठ हज़ार रहा है। ख़र्चा जो है आजकल के दौर में पाकिस्तान में एवरेज बंदे का इनकम से कहीं ज़्यादा है। उस टाइम पे जब इतने ज़्यादा एक्सपेंसेस है, महंगाई है, तो आपने पैसे कैसे सेव करने हैं? सबसे पहला काम जो आपने करना है ना, मेल फीमेल सबके लिए, वो है जी बजटिंग का। आपने बजट बनाना है। जब तक आप अपनी लाइफ में बजट नहीं ना बनाएंगे, आप कभी भी पैसे सेव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको कोई हिसाब किताब ही नहीं होता कि पैसा आ कहाँ से रहा है और पैसा जा कहाँ पे रहा है। आप बिल्कुल लाइक अंधे होकर ना हम पैसे ख़र्च कर रहे होते हैं और बाद में हम देखते हैं तो हमारा पर्स जो है वो महीने के लाइक दस से पंद्रह तारीख तक ही लोग अपनी सारी तनख्वाह ख़र्च कर चुके होते हैं, क्योंकि उन्होंने कोई बजट ही नहीं बनाया होता। तो सबसे पहला काम तो ये करें कि आपने बजट बनाना है।
उसके बाद जो दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट टिप बताई जाती है ना, उसके लिए आपने एक सैलरी अपनी एग्जांपल ले लें। बिलफ़र्ज़ के आपकी मंथली इनकम अस्सी हज़ार है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जैसे ही आपकी सैलरी आई है ना, आपने उस अस्सी हज़ार में से बीस हज़ार एक ऐसे अकाउंट में डाल देने हैं जिसके पास आपका ना तो चेकबुक है ना ही एटीएम कार्ड है। उस अकाउंट में से आपके पास कोई भी इंस्टेंट पैसे निकालने का तरीका नहीं है। अब वो बीस हज़ार आपने सोचना है मेरे पास है ही नहीं, आपने उस बीस हज़ार को भूल जाना है, ठीक है, और साठ हज़ार में ही गुजारा करना है। आपने ये सोचना है कि मेरी इनकम ही साठ हज़ार है। उससे क्या होगा कि आप अपने हर महीने ट्वेंटी थाउजेंड सेव कर लेंगे और at the end of the year आपके पास तकरीबन दो लाख चालीस हज़ार जो हैं वो सेव हो चुके होंगे, जो कि अदरवाइज़ कभी भी पॉसिबल नहीं है। तीसरा जो हम काम कर सकते हैं ना पैसे सेव करने के लिए, वो हम ये कर सकते हैं कि हम शॉपिंग कम करें या कपड़ों पे पैसे कम खर्च करें। अब कपड़े जो है ना वो एक ऐसी ज़रूरत है जिसके बगैर गुजारा भी नहीं है, मगर आप अपनी लाइफ में ना ये चीज़ नोट कीजिएगा, पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा शॉप्स जो है ना वो कपड़ों की हैं। आप किसी भी मॉल में चले जाइए, कहीं भी शॉपिंग मार्केट में, बाज़ार में चले जाइए, सबसे ज़्यादा कपड़े बिकते हैं, क्योंकि हम कपड़े ज़रूरत के मुताबिक नहीं बल्कि फ़ैशन और स्टाइल या बस कह लें कि बस हम कपड़े फॉर the sake of कपड़े ख़रीद रहे होते हैं। आपने ये करना है कि आपने ना सबसे पहले अपनी शॉपिंग में ना कपड़े कम से कम ख़रीदने हैं। उसके अलावा भी मेरे पास आपके लिए बहुत ज़्यादा टिप्स हैं जो कि मैं आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में शेयर करूँगी। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द मिलेंगे। इस दफ़ा मैंने बहुत गैप के साथ वीडियो बनाई है क्योंकि मैंने आपको बताया मेरी बेटी बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी। तो जल्द ही एक नई वीडियो में मैं आपके साथ प्रॉपर पैसे सेव करने की ना बहुत इफ़ेक्टिव टिप्स लेकर आई हूँ आऊँगी। आई होप आपको आज की वीडियो में होम टूर पसंद आया होगा, मेरी बटर चिकन की रेसिपी पसंद आई होगी। जल्द मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।